गण देवता पद्र पहु को सलाह देती हैं कि देवनात अकेला हो गया है उसको अपना ले दाूलत शेख देवनात बाबु को सलाह देता है कि लगान बढ़ने के मामले में हंगामे से अलग हो जाएं देवनात Ki वज़े से गाउ में डाका डालने की घटना तल जाती है तो लीजे आगे सुने धारावाहिक गण देवता की ग्यारहमी कड़ी अरे सोना बेटी अरे कहां है एक गिलास पानी ले आतो अधिलाई बाबा बाबा ये लीजे पानी हाला साधे बाबा ये अच्छे बात नहीं है अरे कौन सी बात बेटी यही कि खेद में काम करते करते सीधे कंकरा चले गए ना खाना ना पीना ये बेला हुआ ये अरे बाप रे देखता हूं तू मेरी बुढ़िया मा बन गई है अर इतनी देर क्यों लगा दी छोटे जमीदार से जगंडे लगे होंगे तो तुझे अमारे बच्छडे के बांधे जाने वाली बात मालूम हो गई हां हमारा बच्छडा चोटे जमीदार के बगीचे में घुषकर फूल पौधे खा रहा था तो जमीदार के माली ने उसे पकड़ कर बांद दिया और तुम जमीदार से जगड़ा करने चले गए बेटी उसने जगड़ा करने का मौखा यह नहीं दिया बहुत भला आदमी है उसने तुरंत अपनी गलती मान ली यह तो अच्छा ही हुआ बाबा शिवकालीपुर के गुरुजी इतनी देर तुम्हारी राह देखकर चले गए कौन देवु गुरुजी हां और कह रहे थे कुछ काम है मुझसे क्या काम था तुने पूछा नहीं पूछा था तो कहने लगे कि तीनु काका को ही बताऊंगा फिर किसी दिन आने को कहा है तुने कुछ पानी वानी पूछा के नहीं हां बाबा पानी भी पिलाया और फिर चाय भी पिलाई अच्छा बाबा उन्होंने मुझसे पढ़ने लिखने की बहुत सारी बाते की अच्छा मुझसे कहने लगे खाली मत बैठो मिडिल केम पिहान की तैयारी करो ठीक ही तो कहा बेटी कंकना के स्कूल में बाबूँ की लड़कियां पढ़ नहीं बूलुँगा बैठी बिलकुल नहीं बूलुँगा दिधी दिधी तु ठीक हो जा है रंगा दिधी जमाइ तु आगे अच्छा हुआ रंगादी तुह देखने को पेचाए न हो रहे थी इनकी हाल ठीक नहीं है जमाइ दुलका रांगा दीदी इतनी बीमार है ये बात मुझे अभी अभी मालूम हुई कपसे खराब है इनकी तबियत साथ आठ दिन से थोड़ा बुखार आ रहा था लेकिन फिर उतर जाता था लुखार बहु सुभा शाम आकर देख जाते थी आज सुभा मैं आई देखा दीदी को होश नहीं है तेज बुखार में बड़ बड़ा रही थी कोई दवा दी उन्हें हाँ लुखार बहु ने कोई काड़ा बनाकर बिलाया बुखार उतरा तो हमसे बात करने लगी पार बड़ तुम्हारा नाम देती थी अभी ले रही है अब फूर सुभार चड़ गया है तारा जातो जाकर जगन डॉक्टर को बूरा कर लेकर आए ठीक है गोजी पहर आगा दीदी को यहीं हूं तुम्हारे पास रहा है दीदी पा सुखर लुखा है देदी यहीं थोड़ा सा दूद्ध पीओगी, क्या हो? ना, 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 कुछ नहीं चाहिए, देबू, देबू, तुझ से कुछ कहना है, देबू, कहो देबू, मेरे पास 16 कौड़ी रुपे है, इधर, इधर जमीन में गड़े है, इधर मेरे हाथ की तरफ है, पास 16 कौड़ी रुपे से मेरा शाथ कर देना, और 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 सुन, पाच 20 को देदेना, और देबू, बाकि सब तू रख लेना, इधर, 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 देवा, आप दोक्टर क्या करेगा, मेरी बात याद रखना, देवा, इधर, आओ डगणे, यही दि." दीधी, पुछियोग किया होगी देवी सबस्क्राइब इणे बहुत तंजीरी बैया, अब तो बुलावा कि और आख ये वह बहुत धीरे चल रहे हैं अधे बहुत दीरे बहुते हुँद देवा देव देव, देव, देव मेरा बैक हाँ ओँधे जो इनेक्शन हो वे पिरू से कुछ खेना देवा, देवा, देवा दीधी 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 रांगा दीधी शाली गई देव रांगा दीधी अले दुना देलु तो देवनाथ बाबू, आपके बयान के मताबिक बुडिया के पास कुल जमा 16 कौड़ी, यानी 320 रुपए थे, यही ना? जीदा रोगाजी, रांगा दीदी ने मुझे यही बताया था. अच्छा, कुल 320 रुपए? बस? श्री हरी, रुपए अभी जमीन में ही गड़े हैं, आप लोग निकाल कर तसल्ली कर लीजिए. अरे, रांगा दीदी तो 50 जगा रुपए रखती थी, उनके बारे में भी तो बताया होगा कुछ? 50 जगे रखती थी या 100 जगे, यह तुम्हें मालूमा? तुरका, मुझे बोलने दे. श्री हरी, रांगा दीदी ने जितना कहा था, मैंने तुम्हें बता दिया. अरे तो देवनाथ बाबू, रांगा ने आप से ये सब कहा भी था या नहीं, इस बात कर क्या सबूत है? कहा था, दरोगा जी, मेरे सामने कहा था, मैं वहां मौजोत थी. ए तुरका, तु तो उसकी जाद ब्रादरी की है नहीं, फिर उसके आखरी वक्त में कैसे आई? उसने बुलाया था तुझे. तरोगा जी, मौत की घड़ी में लोग भगवान को भी बुराना भूल जाते हैं, तो वो विचारी मुझे क्या बुलाती? मैं खुदी आई थी. वहीं, हो सकता है, तुने ही रुपए के लालच में रांगा दीदी को माँ डाला हो? श्री हरी, ऐसी नीच बात तुम ही सोच सकते हो, हाँ? ए तुरका, बात करने की तमीज नहीं है तुझे, घोष बाबु का नाम लेकर बलाती है, तुम कह कर बात करती है उससे? नाराज मत होई दरुगा जी, इन घोष बाबु से जब दोस्ती थी, तो पाल और तुम कह कर बलाती थी, बलकि तुम भी कह देती थी, अब इतने दिनों की आदत क्या छूट सकती है, आप ही बताएं ना अरे मतलब की बाद कर दरुगा, रांगा दीदी के आखरी वक्त में उसकी जाद विरादरी के लोग नहीं आए, आई तू और अनिरुद की बहूँ, उसके क्या माइन है? जवाब दे, अरे जवाब क्यों नहीं देती, क्यों आई थी तुम दोनों? दरुगा जी, कोई हिंदू रास्ते में मर रहा हो, और कोई मुसल्मान आकर उसके मूँ में पानी डाल दे, या मरते हुए मुसल्मान को कोई हिंदू पानी पिला दे, तो आप लोग क्या ये कहेंगे कि उसने उस आदमी का खोन कर दिया? क्या उससे आप ये पूछेंगे कि मरने वाले के जात भाई को ना बुला कर तुमने उसके मूँ में पानी क्यों डाला? देखिये, देखिये, मामले की संजीदगी को समझने की कोशिश कीजिए देवनात बबू, रांगा के पास रुपए थे, इसी लिए हमें शक हो रहा है, हाँ देवुका का, जब पता चल गया था कि रांगा दीदी का आखरी वक्त है, तो मुझे क्यों नहीं बुलाया? क्यों, तुम्हें किसलिए बुलाता? अरे कैसी बाते कर रहा है, अरे ये गाउं के जमीदार हैं? दारोगा जी, किसी के मरते वक्त जमीदार को बुलाना चाहिए, ये कौन से कानून में लिखा है? वा, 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 जमीदार को पता ना चले और गाउं में कुछ भी हो जाए, ये दोनों बेजाट होकर… बेकार की बात मत करो श्रीहरी, दुर्गा और लुहार बहु हमेशा ही रांगा दीदी के हाल चाल पूछने आती थी, आज कोई पहली बार नहीं आई वो, इन पर बेकार शक्त मत करो तूँ, लो, जगन डक्टर भी आ गए, ज़रा इनसे बात कर लेते हैं, हाँ, हाँ, हाँ क्या पूछना है, बई डक्टर साल, रांगा के मरते बद आप भी मौजूद थे, हाँ, आप क्या कहते हैं, कोई गडबर लगी आपको, गडबर, कोई गडबर नहीं थी दरोगा जी, रांगा दीदी बहुत बुढ़ी थी, उपर से निमूनिया, तेज बुखार, बैचारी की सह न सकी, प्राहन निकल गए उनके, दारोगा जी, जंक्शन के डॉक्टर को बुला कर, लाश की जांच कराना ठीक रहेगा, है न, और अगर उसने भी इसे सौभाविक मौत बताई, तब क्या करोगे, रांगा दीदी की मिट्टी को कलकत्ते के डॉक्टर के पास जगन, देखो जगन, जदा चालाग बनने की कोशिश मत करो वर्ना, वर्ना क्या करोगे हैं, और घोष बाबू, घोष बाबू, शांत, शांत, घोष बाबू, शांत, देखिए, किसी डॉक्टर बाक्टर को बलाने की ज़रुवत नहीं है, दिवनात बाबू, बई वाजीब हक हुआ तो, अदालत के जरिये मिल जाएगा, कोश बाबू, अब रांगा का दासंसकार कर दीजी, ठीक दार होगा जी, मैं अभी सब इंतजाम कर देखिए, नहीं श्री हरी, रांगा दीदी की देह ना किसी की रईयत है, और नहीं किसी की देंदार, हम तुम्हें जमिदार के नाते इनका दासंसकार नहीं करने देंगे, लेकिन मैं, मैं, तुम औरों की तरह अर्थी के साथ चलना चाहते हो, तो चलाओ, पर मुखागनी का अधिकार, रांगा दीदी मुझे दे कर गई, उनके मुखागनी, मैं करूगा, इन दो गोरी के किसानों की इतनी जुरत, ज्यादा लगान नहीं देंगे, भूके मर रहे हैं, लेकिन मेरे आगे जुखने को तयार नहीं है, यह सब उस भाजी देवू की शैपर हो रहा है, अरे इसका तो कोई न कोई इलाज करना ही पड़ेगा, तभी किसानों की हरतार तोटेगी, अधिके मामले में देवू का नाम लिखकर उसे फसाना चाहा था, लेकिन कमबक्त का कुछ नहीं हुआ, अब अब जा करोंए, अगर गउं भर में ये फैला दिया जाए के, अनिरुद्ध लुहार किस्त्री से तेवू की आशनाई है, और तुर्का के साथ भी उसका नाजाइज रिष्टा है, अब तो यही करना होगा, उसे लोगों की नजरों में गिराना ही होगा, क्या कहां, वो मर्दुआ छेरों मुझे और गुरुजी को बिरादरी से भार करवाएगा, हाँ लुहार बहु, उसने यही फैसला किया है, क्या, एक दिन तुम्हारी जाद बिरादरी के सारे लोगों की पंचायत करेगा, बामन पुरुहित को भी बुलवाएगा, और तुम दोनों को बिरादरी से बाहर निकाल दिया जाएगा, बिरादरी से बाहर निकाल दिया जाएगा, बला किस दोश पर, मैं भी तो सुनो, दोश तो तुम दोनों के सिर पर उसने पहले मड़ रखा है, तुम्हारी पूरी बिरादरी में ये बात पहला दी है, कि गुरुजे के साथ तुम्हारा, दुर्गा, अरे सबसे कहता फिर रहा है, कि लुहार बहु और गुरुजी गाओं में अनाचार पहला रहे है, उनकी वज़े से सारी बिरादरी बदनाम हो रही है, जूट बोलते हुए उस मुझे लेके जीम नहीं चलती, कहने दे उसे अनाप शराप, जो जीम है बक्ता रही, देख ली ना दुर्गा, इस मामले में एक भी आदम उसका साथ नहीं देगा, भगवान करे, भगवान करे, ऐसा ही हो, ऐसा ही हो, कुछ भी कहो, लुहार बहु, तुम्हारा भाब बहुत अच्छा है, देखो ना, बिरादरी बाहर की जा रही हो, तो भी गुरुजी के साथ, दुर्गा, तुझे जल्ब देखो, हाँसी सूचती रहती है, यहां हमारी ज कम नहीं हो रहे है, लुहार बहु, जमाई के साथ मेरा नाम भी जोड़ा जा रहा है, लोग सुन सुन कर खूब रस ले रहे हैं, मौत आजा इस छिरुपाल को, कोई पानी देले वाला न रही से, अरे, लुहार बहु, इस तरह कोसने से उसे मौत आ जाती, तो वो बहुत पह सद्री निकाला होगा न, मैं गले में ढाक लटका, लटका कर खूब गाउंगी, नाचूंगी, और चुरुपाल की सारी कर्टूते गाउंगी, सतिश का कर से गीत बनवा लूँगी, हाँ, जिसमें जमीधार, महाजर, दरोगा, सब का नाम होगा, और उस गीत की टेक होगी, चुरुपाल की किस्से, सच, बड़ा मसा आएगा, जब ये सबें बिरादरी बाहर हो जाएंगे, चुरुपाल की किस्से, भईया, चुरुपाल की किस्से, बैठ की रहे सभा पंचायत, मुझे किसी की पर्वा नहीं है, लेकिन, लेकिन गुरुजी पर लोग जूटा लांचन लगाएंगे, तो उनकी हालत क्या होगी, लोग उने पहले जैसा मान नहीं देंगे, उनकी और उंगली उठाएंगे, नहीं नहीं, ये तो अनर्थ हो जाएगा, गुरुजी की इस मुसीवत की जिम्मेदाद मैं हूँ, मैं, ना वो मुझे सहारा देते, ना ही जिरुपाल को कुछ कहने का मौका मिलता, ठीक है, अब मैं गुरुजी से कोई मदद नहीं लूगी, हाँ, भूखी रह जाओंगी, पर उनसे अन का एक ताना नहीं लूगी, गुरुजी से अब कोई नाता नहीं रखूगी, कोई नाता नहीं रखूगी, कोई नाता नहीं रखूगी, एह, क्या कहूं देवु भाई, हमारे सारे किये कराय पर पानी फिर गया, हुआ क्या इशाद, कनकना के सारे किसानों को जमीदार ने रुपे पर दो आने लगान बलोत्री पर राजी कर लिया, लेकि निशाद भाई, वो लोग राजी कैसे हो गए, बड़े जमीदार ने समझोते के लिए जो बैठक बुलाई थी, उसमें तुम भी तो गए हो गए, नहीं देबु भाई, मुझे उसमें बुलाया ही नहीं गया, समझोता वमजोता कुछ नहीं, वो जमीदारों की मिली भगत थी, जिसमें दौलत शेख उनका पिठु बना हुआ था, रहम अली उनकी इस चाल को नहीं समझ सका, तकलीफ तो इसी बात की है, वो लोग तो शुरू से ही चाल खेल रहे हैं, पेल काटने वाली बात को भुला कर, जमीदारों ने रहम अली की और जूटी दोस्ती का हाथ बढ़ा दिया, और बातों बातों में हमारे कंकना वाले लगान बढ़ोतरी के लिए तयार हो गए, अब बाकी गाउं भी बढ़ा ह हम एक चुट होकर लड़ाई लड़ रहे थे, वो सब बेकार चला गया, रिशाद भाई, हमारी हालत अब पहले से भी बत्तर हो गई, अब कोई उपाय नहीं है, अच्छा चलता हूँ देख रहे हो गण देवु भाई, शीरी हरी लोगों को मुफ्त धान दे रहा है, लोग थेले भर कर ले जा रहे हैं, सब देख रहा है, जानते हो यशाद, ये सारे लोग हमारी बिरादरी के हैं, और अच्छे जाने माने लोग हैं तुम्हारी बिरादरी के, लेकिन शीरी हरी इने किस खुशी में धान बाट रहा है, फिर्शाद, तुभी इतनी से बात नहीं मालू, अरे, पंचायत में गुरु जी को बिरादरी बाहर करने के लिए, ये सब उस मर्दुवे छुरू की हां में हां मिलाएंगे, क्या, देव देवु भाई का साथ छोड़कर, शीरी हरी के जूट में शामिल हो जाएंगे, अरे, यही तो इनकी फितुरत है, इनके पास धान के कामे थी, शुरूपाल ने जैसे ही धान का लालस दिया, बस लग गए उसके तलुए चाटने, देवु भाई पर जूटी तो मत इनका, इनका दीन इमान नहीं है क्या, हाँ, दीन इमान का ठेका तो गुरूजी को जो दे रखा है, जबाई, अब तयार हो जाओ, दो चार दिन में पंचायत बैठने ही वाली है, सामने खलीहान में लोग जो थेले भरबर कर धालने जा रहे हैं वो, वो सारा इंतजाम तु इर्शाद भाई, विरादरी बाहर होने की मुझे जरा भी चिंता नहीं है, देखना यही है कि श्रीहरी के चल फरेब और मेरे सच की लड़ाई में आखिर जीप किसकी होती है मैं कहता हूँ राम चलन पंच ग्राम में सब सचुरे डरबोक है, यहां से वहां तक गीदर भरे होए हैं, समीधार के आगे दुम हिलाने बाले इसमें क्या शक है तुन्यू भाई, अब देखो न, छिरुपाल ने जरा से धान का लालच क्या दे दिया, सब लोग उसकी तरफ हो गए, लगान की बेजा बढ़ोतरी के लिए हां कर बैठे करते रहे हां, शौक से दे भड़ोतरी, लेकिन मैं, मैं एक पैसा बढ़ा कर नहीं दूगा, छिरु से जो बनता है कर ले, जानते हो, सुभा भूपाल आया था, बोला जमीधार जी ने आपको कचहरी ब बुलाया है, फिर गई तुम, मैं जाता हूँ भला, मैंने कह दिया, म भाई मेंड़क अच्छे कपड़े पहन ले, तो क्या हाथी हो जाता है, तिनकोडी, गाओं में अगर ढंग के चार आदमी भी होते न, तो उस छिरु की इतनी हिम्मत नहीं बढ़ती, लेकिन यहां तो एक से एक दरपोक बैठा है, छचुंदर के घुलाम, चमका दढ़ कही पड़ो तरी तेने को रासी तो हो गए रामचरान, पर देंगे कहां से, घर में तो फूटी कोडी रही है, अब मरें के सब के साले, भालू के बेटे, उल्लू, उल्लू, ए सोना, यह पड़ाई हो रही है तेरी, किताब में ध्यान लगा, किताब में, बाबा, मैं पड़ी र मेरी बात, कौन सी बात, वही भालू का बेटा, उल्लू, भालू का बच्चा, उल्लू कैसे हो गया, भला, भाई बीटिया, बात तो ठीक कह रही है, अरे हाँ, मेरी ही गलती है, अब गुस्से में पता नहीं क्या कह जाता हूँ, सच कहूं, रामचरण, मुझे उन लोगों पर इतना खुस्सवा है, कि जी करता है, एक एक गर्दन दबू जाता हूँ, बेइमान करी के, गुरू जी जैसे देवता अदमी को धोगा दे बैठे, सब, सब खत्भ हो गया, रामचरण, गुरू जी की बेजती हो रही है, लोगों में फूट पड़ रही है, समेदार ने जी खोल कर लगान बढ़ा दिया, उस व्यक्ती में पांचों गाउं के नसीब में अब दुख ही तुक्लिका है, प्रभू मैं विपत्ती से डरू नहीं, यही मेरी प्राथना है, हे प्रभू, दुख से भरे मेरे मन को धीरज भले ही न बंधाओ, पर न तु ऐसी शक्ती अवश्य दो, कि मैं दुख पर विजय पा सकूँ, आगे पर, यदि कोई मेरी सहयता न करे तो न सही, किन्तु मेरा बल न तूटे, हानी और दुख होने पर भी मेरी शक्ती बनी रहे, जिससे मैं आगे भी कश्ट का सामना कर चकूँ, प्रभू, यही मेरी प्रार्थना है, प्रभू, यही मेरी भी प्रार्थना है, खूजूर, नए रोजिस्टर में सारा किसानों का डाम लिख दिया है, आई, यह देखिए, ठीक है, अच्छा ध्यान रखना, जोत वाले कागज देख रिसे रिष्टे में दर्ज करना, ठीक है? जी, बहुत अच्छा, और भाई, जल्दी से काम निप्टाओ, एके बतले दो गुमाशते रख लिए, फिर भी अभी तक लगान बडोतरी के कागल तयार नहीं हुए, अरे कृष्ण, अरे कृष्ण, आपने मुझे याद किया घोष बाबू, आई है, पुरोही जी आई, बैठेए, अरे कृष्ण, कहिए, क्या काम है? पुरोही जी, वो बात ये है कि भगवान ने मुझे पर इतनी कृपा करती है, सो मुझे भी तो उसे धन्यवाद देना होगा के नहीं है, अवश्य, अवश्य, अवश्य देना होगा, पुरोही जी, प्रभू के चर्णों में बैठ कर, मैं कोई बड़ा काम करना चाहता अच्छा, अब यही समझ में नहीं आ रहा कि मैं वो बड़ा काम क्या करूँ, मुझे क्या करना चाहिए, आप मुझे कोई राय दीजी ना अरे क्रिश्य, अरे क्रिश्य, खुश बाबू, इसके लिए तो बहुत अच्छा उसर आ रहा है, दुर्गा पूजा के दिन करीब आ रहे हैं, शिव कालीपूर के लोगों को देवी दर्शन के लिए कंकना के जमीदारों के यहां जाना पड़ता है, इस बार यदि हमारे च खुश बाबू, दुर्गा पूजा कलियुक का अश्चुमेध है, भगवान ने तुम्हें इस गाउं की जमीदारी दी है, तुम गाउं के राजा हो, सो ये यग्य तुम ही को करना होगा, रोही जी, भगवान मुझसे जो कराएंगे, वो मैं जरूर करूँगा, चंडी पूजा होगी, आप जैसे दस बीस माने लोग आएंगे, पूजा कराएंगे, बच्चे खुशी सद जूमेंगे, नाचेंगे, अरे गाउ भर के लोगों को भोजन कराया जाएगा, विजे दश्मी को रात को आतिश बाजी होगी, और पुरोही जी, ये सारी जिम्मेदारी म पूजा है, ये सब मैं कराऊंगा, मैं, गाउं में मेरे नाम की धूम मच जाएगे, सब लोग मेरा साथ देंगे, फिर देखता हूँ, मेरा विरोद करने वाले, मेरे आगे कैसे टिकते हैं, खरद्वार, गाय गोरु, जमीन, सब बेकवाकर उन्हें बेखारी ना बना दिया, तो मेरा नाम भी सीहरी खुश नहीं। गण देवता भाग लेने वाले कलाकार थे राजेश कामबोज, कमल साथी, किशोर सहजानी, संजे वर्मा, कुमकुम जैन, मंजु आलोक, एसम शरीफ, सुनिल लोहिया, सुरेंद्र सागर, मम्ता मलकानी, विजेना ग्याल, और सुश्मा शर्मा भाग घ्टका मलकानी ।